Hello everyone, welcome to Chanakya IAS Academy Patna 69th BPSC PT crash course session. इस अभ्युदय सीरीज में मैं अगेन हिस्ट्री का दो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक को कवर करने वाला हूं, that is battle of Plassey and battle of Buxar. Let's begin the session. सबसे पहले अगर हम बात करें कि battle of plassey के बारे में कि कब हुआ था ये, बेसिकली यह 1757 में battle of plassey हुआ था between East India Company and Nawab of Bengal. Nawab of Bengal और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में यह battle of plassey हुआ था 1757 में। जो नवाब ऑफ बंगाल थे at that time is Siraj ud-Daulah, और यहाँ पे ये बैटल हुआ था between East India Company and, uh, Bay of, uh, कह सकते हैं आप नवाब ऑफ बंगाल के बीच में। अब एक्चुअली में हुआ क्या था ये कि battle of plassey होने के पीछे क्या कारण था? तो सबसे पहले इसमें कारण क्या था कि जो ब्रिटिश, अ, गवर्नमेंट, जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी वो फोर्ट विलियम का फोर्टिफिकेशन कर रही थी, और सिराज उद्दौला ने जो नवाब ऑफ बंगाल है उसने वार्न किया कि आप ये फोर्टिफाई, फोर्टिफिकेशन को रोक दो, ये फोर्ट विलियम का जो आप फोर्टिफाई कर रहे हो उसे रोक दो। तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने क्या किया, उसे डिनाई कर दिया। Then the Siraj capture it forcefully, और तब सिराज उद्दौला ने इसे फोर्सफुली कैप्चर कर लिया British government, uh, British East India Company से। In this case, Siraj captured 146 Englishmen and put them in a black house. और इस दौरान जब वो अटैक करके कैप्चर करता है फोर्सफुली, तो 146 ब्रिटिश इंग्लिशमैन को वो कैप्चर करता है और एक ब्लैक कह सकते हैं कि एक बंद कमरे में उसे, काले रूम में, ब्लैक, अ, हाउस में उसे बंद कर देता है। And next day only 23 means alive. और जब वो नेक्स्ट डे उस, अ, रूम को ओपन किया जाता है, ब्लैक हाउस को ओपन किया जाता है, तो उसमें से 146 में से ओनली 23 अलाइव बचते हैं एंड उसमें से एक रहते हैं हॉलवेल। तो उसमें से एक जो जिंदा बच जाते हैं वो हॉलवेल रहते हैं। वही एक, अ, बेसिकली एक बुक लिखते हैं अलाइव द वंडर, और इस ट्रेजेडी के बारे में बताया जाता है। इसे ब्लैक होल ट्रेजेडी कहा जाता है, जिसमें वन लगभग वन फोर्टी, ट्वेंटी थ्री जो इंग्लिश मीन है वह डेथ हो जाता है ड्यू टू सफोकेशन। अब जब ये हो जाता है तब ऑलरेडी चूंकि जो नवाब ऑफ बंगाल है उसका डिसकंटेंट रहता है ब्रिटिश के बीच में। Discontented followers of Nawab such as Mir Jafar and other Bengali generals were bribed to forge an alliance with British. अब ब्रिटिश क्या करता है कि नवाब को एक लेसन सिखाने के लिए जो उसके सब कह सकते हैं जो उसके डिसकंटेंटेड जो उसके कह सकते हैं फ्रेंड्स रहते हैं नवाब के, जो उसमें उसके सोल्जर्स रहते हैं, उसको ब्राइब देना स्टार्ट करता है। उसमें सबसे जो मेजर रहता है वो मीर जाफर रहता है, और यह British government, British East India Company के साथ एक अलायंस फॉर्म करता है।
Secret alliance of British with the conspirator strengthen the British foothold in the battle. और जितने षड्यंत्रकारी रहते हैं, जो षड्यंत्र रच-, रचते हैं, ये बेसिकली जो battle of plassey बोला जाता है ये कॉन्स्पिरेसी भी है, तो कॉन्स्पिरेसी कहा जाता है, बैटल नहीं कहा जा सकता, क्योंकि इसमें नवाब के जो मोस्ट कह सकते हैं जो क्लोज एसोसिएट्स थे वह ब्रिटिश के साथ एक कॉन्स्पिरेसी स्टैब्लिश कर चुके थे against the Nawab. Moreover Mir Jafar around one third of Bengali army did not join the battle. और इस दौरान मीर जाफर जो है, जब यह अटैक होता है, battle of plassey बिगिन होता है, तो जिस समय मीर जाफर के पास बंगाल को वन थर्ड आर्मी रहता है वो पार्टिसिपेट नहीं करता है from the side of, uh, Nawab. Under compelling circumstances Nawab try to escape with his army but was killed by Miran the son of Mir Jafar. और जब यह बैटल होते रहता है तो उस बैटल से चाहता है नवाब सिराजुद्दौला चाहते हैं कि वो एस्केप कर जाए, बट फाइनली मीर जाफर का जो सन रहता है मीरन, वह नवाब को मार देता है। और यहाँ पे आपका ये जो battle of plassey है जिसमें बंगाल के नवाब का डेथ हो जाता है। After the battle of Plassey Clive proclaimed Mir Jafar as the Nawab of Bengal and placed him on the throne of Murshidabad. कि जैसे यह battle of plassey खत्म होता है तो वहाँ पे जो रॉबर्ट क्लाइव है वह मीर जाफर को नवाब ऑफ बंगाल के रूप में अपॉइंट करता है। अब again Mir Jafar British East India Company के डिमांड को सेटिस्फाई करने के लिए जो ट्वेंटी फोर्थ परगना है उसकी जिम्मेदारी बंगाल कंपनी को सौंप देती है। However this could not satisfy British demand, और यहाँ पे जब ब्रिटिश का डिमांड को वो फुलफिल नहीं कर पाता है मीर जाफर तो उसको रिप्लेस कर दिया जाता है by his son in law Mir Qasim, and अब यहाँ पे बंगाल का नया नवाब बन जाता है मीर कासिम। लेकिन मीर जाफर की तरह मीर कासिम जो है वह ऐसा रूलर नहीं था कि वो पपेट बन के रह सके, वो बहुत ही एबलेस्ट रूलर माना जा रहा था उस समय। That's why अब इसी के जस्ट बाद battle of buxar start हो जाता है, क्योंकि मीर कासिम वो चाहता है कि वो फ्री हो सके, इंडिपेंडेंट हो सके, इसीलिए वो 1792 के अराउंड में जब ये, ये चीज़ें चलते रहती हैं तो यह, सॉरी 1792 कह रहा हूँ मैं, तो यहाँ पे आपको पहले वो क्या करता है, आपको मुर्शिदाबाद से मुंगेर ये ट्रांसफ़र कर देता है आपका, और यह जब मुर्शिदाबाद से कैपिटल को ट्रांसफ़र कर देता है टू द मुंगेर, और वो चाहता है कि जो ब्रिटिश होल्ड है उससे वो एस्केप करे और खुद को इंडिपेंडेंट बनाए, तब जाके यहाँ पे again battle of Buxar start हो जाता है। The Battle of Buxar was fought between forces under the command of British East India Company led by Hector Munro and combined army of Mir Qasim, Siraj-ud-Daulah, uh, uh, Nawab of Bengal till, uh, 1763, Siraj-ud-Daulah and Nawab of Awadh the Mughal Emperor Shah Alam II. ये शुजाउद्दौला है, not Siraj, Shuja-ud-Daula. Mir Qasim regarded himself as an independent ruler. अब जैसा कि जस्ट मैंने आपको बताया कि मीर कासिम जो है वो खुद को इंडिपेंडेंट रूलर के रूप में मानता था, which was a problem for the British Empire. अब चूंकि ब्रिटिश एम्पायर का सिंपल सा मकसद था कि वो एक पपेट रूलर को रखे, जो बंगाल का गद्दी है वहां पे पपेट रूलर होना चाहिए, क्योंकि वो एक मेन होल्ड था ब्रिटिश एम्पायर का, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का। The battle resulted in the treaty of Allahabad. Finally यह बैटल जो ऑफ बक्सर है वह कंक्लूड किया जाता है with the treaty of Bangla, Allahabad in which Mughal emperor surrendered sovereignty of Bengal to the British. अब यह जो battle of treaty of Allahabad sign किया जाता है वो उसका भी बहुत सारे अदर कंसिक्वेंसेस होते हैं। यह ट्रीटी साइन किया जाता है, two treaties were concluded by Robert Clive at Allahabad with Nawab Shuja-ud-Daula and emperor Shah Alam two के साथ यह कंक्लूड किया जाता है। फर्स्ट जो ट्रीटी रहता है जिसमें Nawab of Awadh with Allahabad and Kara were surrendered by Nawab to Mughal and emperor Shah Alam two. A sum of 50 lakh was paid to the company as war indemnity, और लगभग 50 लाख रुपया वार इंडेमनिटी के रूप में भी देना पड़ता है। Balwant Singh the zamindar of Banaras were given full possession of his estates, और जो बलवंत सिंह रहते हैं बंगाल के, वो सॉरी बनारस के जमींदार रहते हैं, उन्हें पूरा सा जो पूरा संपत्ति पर अधिकार दे दिया जाता है। जब शाह आलम टू के साथ यह ट्रीटी की बात करते हैं, the emperor asked to reside Allahabad under the company's protection, और शाह आलम टू को कंपनी के प्रोटेक्शन में इलाहाबाद में रहने को कहा जाता है। साथ ही साथ the Diwani of Bengal, Bihar and Orissa were granted to East India Company in lieu of a payment of 26 lakh. ये 26 लाख के एनुअल पेमेंट पे जो शाह आलम टू है वो बंगाल का, Bihar का, उड़ीसा का जो दीवानी राइट्स है वो प्रोवाइड कर देते हैं to the East India Company. And an amount of 53 lakh was given by the Mughal emperor to the company in return for Nizamat function, और साथ ही साथ एक 53 लाख अमाउंट जो है वह दिया जाता है, given was given to, to be given by the Mughal emperor to the company in return of Nizamat function. कि जो निजामत फंक्शन है जो कि पहले ईस्ट इंडिया कंपनी उसको होल्ड करके रखती है, वह जब रिटर्न किया जाता है यहाँ पे कह सकते हैं शाह आलम टू को, तो वह 53 लाख रुपीज देना पड़ता है। निजामत फंक्शन का मतलब है basically military defence, police and administration of justice, ये सारे जो राइट्स है उसको वो फिर से दे दिए जाते हैं। तो ये था बेसिकली एक short description about battle of Plassey and battle of Buxar. आप कंटिन्यू हमारे इस Abhyuday सीरीज में बने रहें, हम अगेन कंटिन्यू सीरीज आपके लिए लेके आते रहेंगे। So that's all for today, thank you.